हलो दोस्तो वेलकम टू मैं चैनल दोस्तो आज की वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ हाउ टू डिलीट हैपन अकाउंट पर्मेनेटली दोस्तो काफी लोग कई बार एप अनिंस्टॉल करते हैं लेकिन एसा नहीं होता है आपको डिलीट करना पड़ता है अकाउंट तो मैं आपको यहाँ बताने वाला हूँ कैसे डिलीट करना है और उसका क्या प्रोसेस है तो वीडियो आपको उट्रेक देखना है और अगर आपको चैनल पे निउ आयो हो तो सब्सक्राइब करके bell icon जरूर दबाएए ताकि ऐसी helpful video सबसे पहले आप देख सको सबसे पहले आपको यहाँ पे happen search कर लेना है open कर लेना है chrome पे official website डिख रहे हैं तो आपको official website पे click कर देना है यहाँ पे second number पे जो है यहाँ पे open होने के बाद देख सकते हो तो आपकी screen पे happen इस तरीके से open होता है तो उपर three line दिख रही होगी तो इस पे आपको click कर लेना है उसके बाद last contact है तो contact पे आपको click करना है उसके बाद दोस्तों आपको scroll down करना है यहाँ पे आपको यहाँ जो question mark दिख रहा है नीचे icon तो उस पे click करके नीचे यहाँ पे contact पे वापीश से click करना है अब यहाँ आपको पुरा form मिलता है तो आपको fill up करना है अब मैं step by step बता रहो क्या क्या आपको fill करना है इसमें सबसे बहले आपको अपना नाम लिख देना है उसके बाद email address अपना लिखना है जो आपकी register email ID होई आपको लिखना है उसके बाद subject में आपको यहाँ पे बहुत सारे option मिलते है तो यहाँ पे आपको कौन सा option लेना है मैं बता देता हूँ managing my account उसके बाद एक बार फिर से आपको email अपना डाल देना है confirmation के लिए आपकी यही email ID पे आपको happen की तरफ से email आएगा वो मैं आगे आपको दिखा दूँगा उसके बाद दोस्तों device में कुछ नहीं लिखना है SMS login में कुछ नहीं लिखना है क्योंकि वो दोनों optional है नहीं लिखोगे तो भी कोई problem नहीं है अब यहाँ पे how can we help you में आपको सिर्विद में लिखना है please delete my happen account यह पूरा लिख लेना है और यहाँ पे नीचे send का option है तो आपको अच्छे से पुरा अपना form चेक कर देना है email ID नाम सब सही है spelling mistake तो नहीं है उसके पाद send के option पे क्लिक करके आपको send कर देना है यहाँ पे blue color का send option है तो send पे क्लिक करना है send करना है उसके वाद आपको यहाँ पे लिख आता है thanks for reaching out someone will get back to you soon मतलब आपका शुकरिया जो भी आपने भेजा है request और आप जैसी भेजोगे तो आपको 10 से 15 मिनिट में आपके email ID पे happen का email आएगा क्या आएगा वो मैं आपको यह यहाँ पे आता है देखिए आपको happen की तरफ से आगया thank you for contacting customer service team यहाँ पे लिखा है you will receive a response with in average of 48 working hours मतलब 48 एंटे में आपका account delete हो जाएगा तो उम्मीद करता हूं समझ में आगया आपको कैसे आपना happen account delete करना है वीडियो अगर आपको helpful लगी है अच्छी लगी है तो like कीज channel को subscribe कीजिए okay bye